Hello my dear students, welcome to Advait Education. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बढ़िया होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन बढ़िया चल रही होगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने मोशन के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें हमने मोशन की बेसिक टर्मिनोलॉजीज को डिस्कस किया। मोशन क्या है, मोशन के प्रकार कितने होते हैं, मोशन में जो सबसे बेसिक पार्ट है डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, velocity, इनके बीच डिफरेंस क्या है, कौन सी वेक्टर है, कौन सी स्केलर क्वांटिटी है, ये सभी चीज हमने देख ली। आज हम बात करते हैं acceleration की। ठीक है, acceleration को हम बड़े ही प्यारे एग्जाम्पल से समझेंगे। आप सभी मैक्सिमम लोग गाड़ियां चलाते हैं, स्कूटी हो या बाइक हो, जब भी आप गाड़ी चलाते हो, गाड़ी आपकी जैसे ही स्टार्ट होती है उसके बाद आप सबसे पहले acceleration देते हो उसको। ठीक है, तो ये गतिशील वस्तु जो हुई, जो गति कर रही है, उसमें यदि आप acceleration दे रहे हो तो acceleration क्या है? Change in velocity upon change in time, यानी कि हम जो इन दोनों का जो रेशियो है वही आपका कहलाता है acceleration. आइए देखते हैं acceleration को। acceleration को हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल ए से। acceleration is equal to क्या होता है? Small a is equal to होता है change in velocity, change in velocity upon change in time. Hindi में कहें तो किसी गतिशील वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को, वेग परिवर्तन कैसे हुआ? जब आपने गाड़ी स्टार्ट करी और मूवमेंट की पोजीशन पे हो, वो कुछ स्पीड पे है, तभी आप उसको acceleration चेंज करते हो। तो त्वरण जो है ना, त्वरण जो है change in velocity change in time, आप समय पर उस स्थिति में परिवर्तन हो रहा है, उस स्पीड में जब आप चेंज करते हो, that is known as the acceleration. इसे हम स्मॉल ए से रिप्रेजेंट करते हैं और इसकी जो यूनिट है वो मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। विमीय सूत्र, इसका डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? L T to the power minus two. ठीक है, ये इसका विमीय सूत्र होता है। दोनों ही चीजें एग्जाम में पूछ लेती हैं। अब हम कहें, हिंदी में कहें कि acceleration क्या है हमारा, तो acceleration जो है वेग परिवर्तन की दर है, या चेंज इन velocity का मतलब वही है कि वेग में जो चेंज हो रहा है। ठीक है, अब त्वरण की बात करूं कितने प्रकार के होते हैं, तो हमने देखा था types of speed, types of velocity, वैसे टाइप्स ऑफ acceleration भी है। ये जो टाइप्स ऑफ acceleration है ना, यदि यूनिफॉर्म acceleration है या कि एक समान त्वरण है, तो एक समान त्वरण या कांस्टेंट acceleration जो है आपका, ये क्या होता है? कांस्टेंट acceleration जो है, नाम से क्लियर है कि हमारा जो acceleration था वो change in velocity upon change in time था।
It means, it means यदि कांस्टेंट वर्ड आ गया है या यूनिफॉर्म या एक समान त्वरण आ गया है तो चेंज इन velocity और चेंज इन टाइम दोनों ही सेम होंगे। समान समय में समान वेग में परिवर्तन हो रहा है यदि, तो वो आपका कहलाएगा एक समान त्वरण या कांस्टेंट acceleration. इसको हम कहें यदि equal, equal changes in velocity, यदि चेंजेस, चेंजेस इन velocity जो है वो बराबर है किसके, चेंजेस इन टाइम के, is equal to the changes in time, तो वो आपका कहलाएगा एक समान त्वरण या कि कहें यूनिफॉर्म acceleration. ठीक है, यूनिफॉर्म acceleration को यदि मैं कहूं तो हम कैसे बता सकते हैं कि चेंज इन velocity और टाइम के बीच में यदि ग्राफ बनाएंगे तो हमारा एक समान त्वरण है, यूनिफॉर्म है। ठीक है, जितना ही हमारा velocity में चेंज हो रहा है उतना ही हमारा समय में चेंज हो रहा है, तो हमारा जो ग्राफ बनेगा यूनिफॉर्म acceleration का वो कैसा होगा, ऐसा स्लोप। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं नॉन यूनिफॉर्म या कि असमान त्वरण, अस्थिर त्वरण क्या है। नॉन यूनिफॉर्म velocity का मतलब जो है, जो चेंजेस इन टाइम तो सही है, लेकिन जो इक्वल चेंजेस इन velocity हो रहा था वो अब हो जाएगा non equal changes in velocity. Non equal changes होगा अब, non equal changes in velocity कितने में, किसमें होगा, in equal changes of time. ठीक है, टाइम में जो चेंज हो रहा था वो समान होगा, समान समय में असमान वेग में परिवर्तन होने लगा तो वो आपका कहला जाता है अस्थिर या असमान त्वरण, in equal intervals of time. ठीक है, equal interval of time. Next है हमारा औसत त्वरण, एवरेज acceleration क्या है। एवरेज acceleration की बात करूं तो हमारा total changes in velocity upon total changes in time की जब हम बात करेंगे तो वो हो जाएगा आपका एवरेज acceleration. उसी तरह यदि तात्क्षणिक त्वरण या इंस्टेंटेनियस acceleration की बात करूं तो इंस्टेंटेनियस का मतलब ही है पर्टिकुलर किसी टाइम पर यदि बात कर रही हूं मैं, ठीक है, पर्टिकुलर किसी टाइम पे हमने बात किया कि कितना हो रहा है आपका acceleration कितना है, किसी क्षण विशेष पर जब बात की जाती है त्वरण की तो वो आपका कहलाता है तात्क्षणिक त्वरण या कि इंग्लिश में क्या instantaneous acceleration. I hope clear होगा कि acceleration क्या है। acceleration का वर्ड जैसे ही आता है वैसे ही आप तुरंत अपने दिमाग में बाइक या स्कूटी याद करें तो आपको तुरंत आपके acceleration से इससे रिलेट हो जाएगा। उसके बाद आपको ये चारों डेफिनेशंस उसी से रिलेट कर सकते हो आप, बहुत ही इजीली क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो इसका MLT formula L T to the power minus two होता है और यूनिट जो होती है मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है। ये पूछा जा चुका है एग्जाम में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
acceleration के बाद हमने देखा एक बढ़िया सा क्वेश्चन है acceleration से रिलेटेड, हम देख लेते हैं। ये SSC CGL 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। कब पूछा है? 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है देखते हैं। An object with a constant speed, ठीक है, कांस्टेंट स्पीड का नाम आते ही बताइए मुझे जरा, क्या आप कांस्टेंट स्पीड से ट्रैवल कर सकते हैं? थोड़ा कठिन है, उसके लिए रोड हमें एकदम प्लेन चाहिए, भीड़ नहीं होनी चाहिए, हम कांस्टेंट स्पीड चला सकते हैं, लेकिन पॉसिबिलिटी कम है। आप खुद इमेजिन करिए, यदि आप कांस्टेंट स्पीड से गाड़ी चला रहे हैं, कांस्टेंट स्पीड से गाड़ी जा रही है, तो क्या acceleration में चेंज होगा? नहीं होगा। जैसे ही स्पीड चेंज करते हो आप, जब acceleration ज्यादा करते हो तो आपकी स्पीड बढ़ती है, acceleration कम करते हो स्पीड कम हो जाती है। तो बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है कि यदि आपका ऑब्जेक्ट कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है तो वो एक्सेलरेटेड होगा या नहीं? It might be accelerated, it always be accelerated, also has a constant velocity. तो भाई यदि उसमें स्पीड उसकी कांस्टेंट है तो वो एक्सेलरेटेड है ही नहीं, हमने उसको acceleration नहीं दिया। acceleration देंगे तो वो क्या हो जाएगा हमारा, हमारा यदि हमने उसको acceleration दिया तो स्पीड बढ़ जाएगी, acceleration कम किया तो स्पीड कम हो जाएगी। यदि कांस्टेंट स्पीड से जा रहे हो तो it will not be accelerated. Option A है, ठीक है आंसर। कैसे समझते हैं ऐसे, यदि हमारा acceleration क्या है, velocity एंड टाइम के बीच का रिलेशन है। हम ले लेते हैं कि इस एक्सिस में हमारा जो एक्स एक्सिस है इसमें हम टाइम को ले लेते हैं, समय को ले लेते हैं, और वाई एक्सिस में हम ले लेते हैं velocity. हमारा जो velocity और टाइम के बीच में जो ग्राफ बनेगा वो acceleration को रिप्रेजेंट करेगा। अब कह दिया, ग्राफ से समझना, क्वेश्चन रिवर्ट भी कर सकता है, कई बार ग्राफ दे देगा फिर से पूछ लेगा। तो कांस्टेंट स्पीड का मतलब है, स्पीड यहाँ पे सॉरी velocity नहीं स्पीड है, ये स्पीड लिख लो आप, ठीक है, वही बात है। स्पीड कांस्टेंट है का मतलब है कि पर्टिकुलर वैसे टाइम पे क्या है, स्पीड कांस्टेंट हो गई, ठीक है। स्पीड कांस्टेंट जा रही है तो बताओ acceleration क्या होगा, acceleration is equal to zero होगा। तभी तो वो हमारा जब स्लोप ही जीरो हो गया, स्लोप ही जीरो है तो कैसे पॉसिबल है कि आपका acceleration एग्जिस्ट करेगा। तो कई बार पूछ देता है कि यदि कांस्टेंट स्पीड है तो acceleration का ग्राफ ऐसा होगा, constant speed acceleration is equal to zero. Clear? मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। आप कांस्टेंट स्पीड तुरंत इमेजिन करिए अपनी गाड़ी या बाइक से, ठीक है। यदि आपने देखा कि कांस्टेंट स्पीड है तो इसका मतलब ही है कि कांस्टेंट स्पीड मींस आपने acceleration दिया ही नहीं। यदि आपने acceleration दोगे तो स्पीड बढ़ जाएगी, कम करोगे तो घट जाएगी। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक प्यारा सा, an object covers distance which is directly proportional to the square of time is acceleration. ठीक है, उसका acceleration क्या होगा?
समझने वाली बात है, जब भी मोशन के क्वेश्चन आए सबसे पहली बात तो आपको दिमाग में क्या क्या रखना है? आपको दिमाग में रखना है distance, displacement, speed, velocity, acceleration. इतनी चीजें एकदम दिमाग में चलनी चाहिए, ठीक है। अब आप देखो, एन ऑब्जेक्ट कवर्स डिस्टेंस, दूरी तय कर रहा है, which is directly proportional to the square of time. हम सपोज करते हैं वो x दूरी तय कर रहा है, ठीक है, x दूरी तय कर रहा है जो प्रोपोर्शनल है समय के स्क्वायर के। लिख लिया जो क्वेश्चन में था। अब हम सब, अब आप पूछा क्या है, इट्स acceleration. आपको दिया सिर्फ डिस्टेंस है, पूछा acceleration है, तो दिमाग में जब हम सोचेंगे, थोड़ा जोर डालेंगे, तो डिस्टेंस से लेकर acceleration तक पहुँचने के लिए हमें क्या-क्या सीढ़ियां चढ़नी पड़ेंगी। डिस्टेंस को यदि हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें मिल जाएगी velocity, वेग। velocity को हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा त्वरण, क्योंकि हमने पढ़ा है कि change in distance with respect to the time is called as velocity and change in velocity with respect to the time is known as acceleration. तो ये चीज हमको पता है, तो अब हम क्या करने वाले हैं, इसको हम डिफरेंशिएट करने वाले हैं। Dx by dt करेंगे, ठीक है। पहले आप इसको प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटा लो, इजी हो जाएगा। X is equal to हम हटा के कुछ भी ले लेते हैं, x y z, k ले लिया तो k t स्क्वायर हो गया। जैसे डिफरेंशिएट करेंगे इस इक्वेशन को, dx by dt is equal to, differentiation सभी को पता है, x to the power n है सपोज, और इसका डिफरेंशिएशन करना है तो n x to the power n minus one formula होता है, ठीक है। तो इसी फॉर्मूले से हम t to the t square का करने वाले हैं डिफरेंशिएशन, ठीक है। टी स्क्वायर का करेंगे तो आपका डिफरेंशिएशन क्या आ जाएगा, टू टी आ जाएगा। तो टू टी जो आया तो हमने लिखा टू के टी। अब ये आ गई हमारी velocity, इसको हम अगेन डिफरेंशिएट कर दें तो d square x by d t square is equal to हो जाएगा टू के। अब आप देखते हो कि जो acceleration आ रहा है हमारा वो क्या आ रहा है, ये तो कांस्टेंट हो गया भाई, कांस्टेंट हो गया, कोई वेरिएबल बचा ही नहीं इसके साथ। तो हम क्या कहेंगे, इट्स acceleration इज कांस्टेंट। तो हमारा आंसर है डी, द लगातार यानी कि कांस्टेंट हो जाएगा। तो an object cover distance which is directly proportional to the square of the time, यदि वस्तु की दूरी जितना वो कवर कर रही है वो अपने समय के वर्ग के समानुपाती है तो उसका त्वरण क्या होगा। तो जैसे ही हमने दूरी देखा तो दूरी से त्वरण तक हम पहुँच गए डिफरेंशिएट करके, और हमने निकाल लिया कि हमारा त्वरण जो होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the slope of a velocity time graph. अरे वाह, velocity टाइम जैसे ही आता है तो अपने दिमाग में क्या आता है, acceleration की बात हो रही है। The slope of a velocity time graph represent क्या करता है, वेग समय ग्राफ जो है का ढलान प्रतिनिधित्व क्या, किस बात को रिप्रेजेंट करता है, slope of a velocity time graph, ठीक है, velocity एंड टाइम के बीच में हमको पता है कि acceleration ही होता है, तो हम डायरेक्टली acceleration कर सकते हैं, ठीक है। हमारा स्लोप कैसा भी हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ठीक है, ऐसा हो सकता है, लेकिन एक बात बताइए, डिस्प्लेसमेंट तो होगा नहीं, डिस्टेंस तो होगा नहीं, velocity और टाइम ग्राफ कभी ये दोनों चीज तो रिप्रेजेंट करेगा नहीं, स्पीड भी करेगा नहीं। क्यों? क्योंकि velocity जो है acceleration से रिलेटेड है, तो हम इसको डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं कि वेग समय ग्राफ जो है हमारा त्वरण को रिप्रेजेंट करता है। अब कैसा ग्राफ किस तरह के त्वरण को रिप्रेजेंट करता है, ऐसे भी क्वेश्चंस बनते हैं, वो भी हम करवाएंगे। Uniform acceleration, non uniform acceleration को कैसा ग्राफ रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, देखेंगे अपन उसको नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये क्लियर हुआ? आई होप क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं इक्वेशंस ऑफ मोशन में। हमने त्वरण देखा था, त्वरण से एकदम क्वेश्चंस जो आए हुए थे वो हमने देख लिए क्योंकि वो इंपॉर्टेंट थे, हम जहाँ पे टॉपिक पढ़े वहीं पे हमने देख लिया, ठीक है। अब इक्वेशन ऑफ मोशन देखते हैं। भाई इक्वेशन ऑफ मोशन सबको पता है, ठीक है, सारी दुनिया को पता है, तीन होती है, है ना, तीन होती है। यदि मैं कहूँ किसी भी चीज को हम you velocity से फेंक रहे हैं, सपोज हम कहें उसका किसी वस्तु का प्रारंभिक वेग या प्रारंभिक वेग, किसी वस्तु का प्रारंभिक वेग u है, इंग्लिश में इनिशियल velocity कहते हैं, ठीक है, और अंतिम वेग v है जिसको हम फाइनल velocity कहते हैं। अब आप बस इतना समझो कि हम ना कोई चीज गतिमान है, गति कर रही है, जिसका जो इनिशियल velocity था वो u है और फाइनल velocity v है, अंतिम वेग, ठीक है। तो हमारी तीन इक्वेशंस हैं जिसमें से हमारी पहली इक्वेशन है v is equal to u plus a t, जिसमें v जो है हमारा फाइनल velocity है, अंतिम वेग, u जो है प्रारंभिक वेग है, a जो है आपका क्या है, a जो है आपका त्वरण है, क्या है, त्वरण है, और t जो है वो आपका समय है, सभी को पता है, ठीक है। दूसरी जो हमारी इक्वेशन आती है वो है हमारी S is equal to U T plus half A T square, ठीक है। थर्ड जो इक्वेशन है हमारी वो है v square is equal to U square plus two A S, ठीक है। अब ये जो s है, ये s क्या रिप्रेजेंट करता है, डिस्टेंस कवर्ड को हम s से रिप्रेजेंट करते हैं। U प्रारंभिक वेग, t समय, हाफ ए टी स्क्वायर त्वरण इंटू समय का स्क्वायर। V जो है आपका अंतिम वेग है, u आपको बताया प्रारंभिक वेग है, a acceleration, s stands for again distance, ठीक है। तो ये जो हमारे तीन गति के समीकरण हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। मैक्सिमम 90% जो हमारा क्वेश्चन आता है हॉरिजॉन्टल वाले, ठीक है, और भी जो, वो हम इसी, इस इक्वेशन को यूज करके मैक्सिममली सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी हमें तीनों ही इक्वेशंस की जरूरत पड़ेगी, तो हमें तीनों इक्वेशंस याद होनी चाहिए कि तीन जो गति के समीकरण है वो क्या-क्या है। पहला है v is equal to u plus a t, दूसरा है s is equal to u t plus half a t square and third one is v square is equal to u square plus two a s, ठीक है। चलिए ये हमने देख लिया, इस पे बेस्ड अभी न्यूमेरिकल भी करेंगे। तो इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, प्रक्षेप गति या प्रोजेक्टाइल मोशन क्या होता है। प्रक्षेप गति या प्रोजेक्टाइल मोशन को हम बढ़िया डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो तब तक के लिए आप लोग बढ़िया से पढ़ाई करिए और मस्त रहिए। Thank you.